नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल स्टडी कैपिटल पर। CUET UG 2023 correction window खुल चुका है और करेक्शन हो रहा है, लेकिन इस बीच बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज है कि सर CUET UG 2023 में हम क्या-क्या करेक्शन कर सकते हैं, क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं इस करेक्शन डेट के अंदर, यानी जो करेक्शन की डेट दी गई है और करेक्शन का जो मौका दिया जा रहा है उसमें हम क्या-क्या चेंज अभी कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं इसी पर कंप्लीट बताऊंगा और लास्ट टाइमिंग कब तक है करेक्शन करने की वो भी बताऊंगा, इसलिए इस कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी स्टूडेंट्स हमारे इस चैनल पर नया विजिट कर रहे हैं, हमारा कोई पहला वीडियो यदि आप आज देख रहे हैं, पहली बार स्टडी कैपिटल का कोई वीडियो देख रहे हैं, तो स्टडी कैपिटल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। लगातार CUET की अपडेट, सूचनाएं और जानकारियां समय पर और सही जानकारी यहां पर आपको मिलती रहेगी। चलते हैं सीधा उस नोटिस पर और देखते हैं कि आप क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं इस CUET UG 2023 के करेक्शन में। तो अगर करेक्शन की बात करें तो आप क्या चेंज नहीं कर सकते हैं सबसे पहले वो जान लीजिए। तो मोबाइल नंबर अगर आप चेंज करना चाहते हो तो नहीं चेंज कर पाओगे, ईमेल आईडी अगर आप चेंज करना चाहते हो तो नहीं चेंज कर पाओगे, अपना एड्रेस अगर चेंज करना चाहते हो तो नहीं चेंज कर पाओगे। तो क्या-क्या चेंज कर पाओगे ये देख लीजिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि candidate shall allowed to change any one of the fields, यानी candidate name, father's name, mother's name, photograph और सिग्नेचर, इन पांचों में से कोई एक, इन पांचों में से कोई एक चीज चेंज कर सकते हो। या तो अपना नाम अगर चेंज करना चाहते हो वो कर सकते हो, father's name, mother's name, photograph या फिर सिग्नेचर। अगर इन पांचों में से कोई एक गलती हुई है तो वो सुधार हो सकता है। यहाँ पे सब कुछ चेंज कर सकते हो, क्या क्या, तो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का जो डिटेल है उसमें सब कुछ आप चेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे क्या कह रहा है कि candidate shall be allowed to change examination cities within the same state. आप एग्जामिनेशन की सिटी भी चेंज कर सकते हैं लेकिन स्टेट नहीं चेंज कर सकते हैं, सिटी आप चेंज कर सकते हैं। पांचवें ऑप्शन में दे रहा है कि candidate shall be allowed to change all the fields, जिसमें आप डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं, जेंडर, कैटेगरी, सब कैटेगरी। यानी ये ओवरऑल अगर हम बात करें तो आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और परमानेंट एड्रेस या फिर प्रेजेंट एड्रेस नहीं बदल सकते हैं, और नाम, माता पिता के नाम या फिर फोटोग्राफ या फिर सिग्नेचर यानी पर्सनल डिटेल में से कोई एक चीज चेंज कर सकते हैं। बाकी date of birth, gender, category, class tenth twelfth का मार्कशीट, एग्जामिनेशन सिटी, ये सब आप अपने मन मुताबिक चेंज कर सकते हैं। ये हो गई बात कि CUET 2023 के इस करेक्शन विंडो की, यानी करेक्शन विंडो के अंतर्गत आप क्या-क्या चीजें चेंज कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया। अब ये करेक्शन विंडो मैं आपको बता दूं कि फिलहाल की अपडेट के अनुसार आज यानी तीन अप्रैल, तीन अप्रैल रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक, रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक अभी की नोटिस के अनुसार वैलिड है। हो सकता है कि इस डेट में एक्सटेंशन हो, लेकिन आप प्रयास करें कि आपको अगर समय से वीडियो मिल रहा है, मैं आपको बता दिया हूं कि क्या-क्या चेंज हो रहा, हो सकता है, तो अभी चेंज कर लीजिए, रात का इंतजार नहीं करिएगा और डेट बढ़ने का इंतजार नहीं करिएगा। अगली चीज, यदि आप CUET, यदि आप इस CUET UG में किसी भी कोर्स की प्रिपरेशन करना चाहते हो, CUET UG 2023 में किसी भी कोर्स की प्रिपरेशन करना चाहते हो, चाहे वो बीए हो, बीएससी हो, बीएलएलबी हो, बीकॉम हो, तो आप क्या करिए, स्टडी कैपिटल का हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर लीजिए और बहुत ही कम फीस में क्रैश कोर्स के माध्यम से आप complete lectures, complete study material, test series, mock test, सारी चीज़ों के माध्यम से आप अपनी प्रिपरेशन को कंप्लीट कर सकते हो। तो यदि आप हमारे स्टडी कैपिटल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और ये अपडेट आप सभी के लिए, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए और चैनल पर यदि आप पहली बार विजिट कर रहे थे तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।